हेलो फ्रेंद्स वेलकम तो माई चैनल टैक टॉक विस्सरा और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो टिक टॉक पे अभी चैलेंज चल रहा है रेक्ट टू दिस आप उसके उपर वीडियो कैसे बना सकते हो तो दोस्तो सबसे पहले तो आप अपनी किसी भी वीडियो को सेलेक्ट करो जिसके उपर भी आप अपनी रेक्शन वीडियो बनाना चाते हो फॉर इजेंपल दोस्तो अब मैं आपको इस वीडियो के उपर अपनी एक रेक्शन वीडियो बना के दिखाता हूँ तो friends reaction video बनाने के लिए आपने क्या करना है कि right hand side पे आप देख सकते हो कि like और comment के नीचे एक arrow है इस arrow का मतलब होता है share तो guys आपने इस arrow के उपर करना है tap इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे काफी सारे option मिलेंगे और यहाँ पे आप देखोगे कि नीचे का option है react का आपने इसके उपर tap करना है इसके बाद दोस्तों आप notice करोगे कि अब आपकी screen के उपर एक छोटी सी screen और आ चुकी है जिसमें आप अपने आपको देख सकते हो तो इसका मतलब यह आए दोस्तों कि अब आप इस video के related इस screen से अपने reaction को describe कर सकते हो तो इसी तरह guys जो react to this challenge है आप उसके उपर video बना सकते हो तो अब दोस्तों आपने क्या करना है कि आपने इस video को दुबारा shoot करना है जैसके आप देख सकते हो कि नीचे एक video बनाने का option आपके पास है तो अब guys आप इस video को दुबारा shoot करें तो यहाँ पर मैं countdown को ही start कर देता हूँ तो अब दोस्तों मारी ये video दुबारा चल रही है यहाँ पर और उपर छोटी screen में आपने अपना reaction बताना है कि आपको ये video देख के आपके क्या क्या reaction है तो जब guys ये video आपकी completely बन जाएगी उसके बाद दोस्तों आपने इस video को post कर देना है जैसे कि आप दूसरी videos को post करते हो उसी method से आपने इस video को भी post कर देना है और इसी तरह से दोस्तों आप TikTok पे जो reaction challenge चल रहा है मारा react to this challenge आप उसके उपर video बना सकते हो और popular हो सकते हो तो guys ये थी मारी आज की video I hope so guys आपको मारी आज की video अच्छी लगी होगी Thanks for watching my video Please like, comment and share my video